हेलो स्टूडेंट्स, कैसे? बढ़िया, फर्स्ट क्लास चल रहा है। फर्स्ट क्लास का मतलब ये क्लास फर्स्ट है ना। चलिए, लोग कहते हैं किस क्लास में पढ़ते हो? थर्ड क्लास। थर्ड क्लास, तीसरी क्लास, ठीक है ना, लेकिन नाम ही होता है उसका थर्ड क्लास। अच्छा, पार्टनरशिप डीड हम लोगों ने लास्ट सेशन में ये सारे पॉइंट्स देख लिए थे, जिसमें पार्टनरशिप की डेफिनेशन थी, एसेंशियल फीचर्स थे, राइट्स ऑफ पार्टनर्स थे। हम लोगों ने अभी तक इतना ही देखा है। आज हम लोग पार्टनरशिप डीड की बात करेंगे। जैसा कि मैंने बोला था, आज हम लोग पार्टनरशिप डीड कंप्लीट करेंगे। पार्टनरशिप डीड क्या होती है? एक रिटन अग्रीमेंट होता है बिटवीन और अमंग्स द पार्टनर। क्या करना है, कैसे करना है, सारे के सारे rules and regulations and operating procedures उसमें रिटन वे में होते हैं। हर एक चीज स्टार्ट कहां से होता है? नाम क्या है नहीं मालूम। अच्छा, नाम क्या है पार्टनर्स के, जिनके जिनके बीच में पार्टनरशिप हो रही है भाई, उनका पता क्या है, नाम क्या है, पता क्या है, एज क्या है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ, और उसके बाद पार्टनरशिप कब से स्टार्ट हो रही है, पार्टनरशिप कब से स्टार्ट हो रही है, क्या पार्टनरशिप एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए है, शॉर्ट टर्म के लिए है या लॉन्ग टर्म के लिए या किसी एक वेंचर के लिए है। Now we are needed to define it. Is it clear? Partners का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना होगा वो लिखा होना चाहिए। पार्टनर्स क्या सैलरी ड्रॉ कर सकते हैं, बोनस और कमीशन मिलेगा। क्या पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी मिलेगा, जो कैपिटल वो लोग इंट्रोड्यूस कर रहे हैं क्या उनको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी मिलेगा। अगर कोई पार्टनर लोन दे रहा है फर्म को तो क्या उस पर उसको इंटरेस्ट भी मिलेगा और किस रेट से मिलेगा। अगर पार्टनर्स ने कोई अमाउंट विदड्रॉ कर रखा है, ड्राइंग कर रखी है, तो उस ड्राइंग का इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा क्या पार्टनर से?
और तो और अगर फर्म में कोई नया पार्टनर आता है तो उसका एडमिशन का प्रोसेस क्या होगा, क्या majority of the partner accept करेंगे या ऑल द पार्टनर्स की एक्सेप्टेंस से वो आएगा। अगर कोई नया पार्टनर एडमिट किया जा, जाता है तो कैपिटल किस बेसिस पर ले आएगा, गुडविल का कैलकुलेशन कैसे किया जाएगा और नए पार्टनर का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कैसे डिसाइड किया जाएगा। इसी तरह कोई पार्टनर अगर दफा हो रहा है, मतलब रिटायर हो रहा है या उसकी डेथ हो रही है, तो उसको दिए जाने वाला कैपिटल का अमाउंट, गुडविल का अमाउंट और प्रॉफिट का अमाउंट कैसे डिटरमाइन किया जाएगा, वो चीजें लिखनी पड़ेंगी। अच्छा, डीड इतना डिटेल में होता है? हाँ, अगर पार्टनर्स के बीच में डिस्प्यूट हो जाता है तो उसका सॉल्यूशन कैसे किया जाएगा, अदरवाइज पार्टनरशिप डीड का तो सहारा लेना ही लेना है। हम्म, अकाउंटिंग पीरियड क्या रहेगी, आप फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक Accounts बनाएंगे या first April to thirty first March तक बनाएंगे? नॉर्मली ये first April to thirty first March होती है। अगर किसी पार्टनर के specific rights and duties decide किए गए हैं, स्पेसिफिक राइट्स एंड ड्यूटीज, तो भाया वो भी इसमें लिख लो, वो भी इसमें लिख लो। अगर कोई बैंक अकाउंट ऑपरेट किया जा रहा है तो उसका सिस्टम कैसा होगा ऑपरेट करने का, बस इतनी चीजें हमको इसमें लिखनी पड़ती हैं। अगर पार्टनरशिप फर्म का डिसोल्यूशन हो रहा है तो कैसे सेटलमेंट होगा, that's it. These are the points which are needed to be covered in your partnership deed. This is the importance. अगर पार्टनरशिप डीड ना हो तो बवाल ही बवाल है, बहुत ज्यादा बवाल है। देखते हैं क्या बवाल है, लेकिन पहले ये देख लेते हैं क्या होता है पार्टनरशिप डीड में। फर्स्ट पॉइंट जो मैंने बताया, description of the partners, partners के नाम, पता, फर्म का नाम क्या होगा, कहां पर बिजनेस होगा फर्म का, बिजनेस का नेचर क्या होगा, कब से स्टार्ट होगी पार्टनरशिप फर्म, उनका कैपिटल कंट्रीब्यूशन कितना होगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा तो कितना होगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होगा तो कितना होगा, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना कितना होगा, इंटरेस्ट ऑन लोन अगर दिया जाएगा तो कितना, पार्टनर्स को दिया जाने वाला बोनस कमीशन और सैलरी यानी रिम्यूनरेशन टू पार्टनर्स, अगर कोई पार्टनर आता है तो गुडविल का वैल्यूएशन कैसे किया जाएगा, वैल्यूएशन ऑफ एसेट, अगर मान लो कभी रिकंस्टिट्यूशन होता है तो एक नई चीज आ गई आपके सामने, रिकंस्टिट्यूशन ऑफ द फर्म। आगे चलकर हम इसको दोबारा देखेंगे, लेकिन अभी चूंकि वर्ड आया है तो उसको देख लें।
इसको हम कहते हैं पुनर्स्थापना, एक तरह से पुनर्संगठित करना। रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब हुआ अगर कोई न्यू पार्टनर एडमिट हुआ हॉस्पिटल में नहीं पार्टनरशिप में, अगर कोई पार्टनर रिटायर कर गया, अगर कोई पार्टनर डेथ कर गया, या फिर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में कोई चेंजेस आता है किसमें, तो इनको हम लोग कहते हैं reconstitution. These are the examples of reconstitution, ठीक है ना। तो कहा गया उस समय एसेट्स का वैल्यूएशन कैसे किया जाएगा, रिकंस्टिट्यूशन वो हम लोग देखेंगे, आगे आएगा, अभी इसके लिए ज़्यादा बीमार होने की जरूरत नहीं है। सेटलमेंट कैसे होगा इन केस ऑफ डिस्प्यूट या, अ, डेथ के समय, रिटायरमेंट के समय, अकाउंटिंग पीरियड जनवरी टू दिसंबर या फ-, फर्स्ट अप्रैल टू इकतीस मार्च। स्पेसिफिक पार्टनर्स का अगर कोई स्पेसिफिक राइट्स एंड ड्यूटीज हैं तो उनके क्या रहेंगे। ड्यूरेशन ऑफ पार्टनरशिप अगर शॉर्ट टर्म है, पर्टिकुलर किसी वेंचर के लिए किया गया है। बैंक अकाउंट का ऑपरेशन ज्वाइंट होगा, सिंगल होगा और किस तरह से किया जाएगा। डेथ ऑफ अ पार्टनर के केस में कैसे सेटलमेंट होगा डिस्प्यूट का, ये सारी चीज़ें देखो ना, ये मेन मेन पॉइंट थे हमारे पार्टनरशिप डीड के। अच्छा, इसका इंपॉर्टेंस भी है। हाँ, इंपॉर्टेंस ये है कि अगर कोई लड़ाई बवाल दे लाठी दे डंडा तो वो हम लोग यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। क्या हमेशा रिटर्न में ही पार्टनरशिप होनी चाहिए ना? मैंने आपको पहले भी बोला रिटर्न एंड ओरल दोनों तरीके से हो सकती है, लेकिन अगर रिटर्न हो तो ज़्यादा बेस्ट है। अब तो आपको यहाँ तक तो समझ में आ जाना चाहिए कि रिटर्न है तो ज़्यादा बेस्ट है, और अगर रिटर्न में नहीं है तो इसके कुछ दुष्परिणाम होंगे, इसके कुछ निगेटिव एस्पेक्ट्स भी हैं। अगर कोई पार्टनरशिप डीड रिटर्न में नहीं है, ओरल में है, तो ओरल पार्टनरशिप के कुछ नुकसान भी होते हैं भाई। कौन से नुकसान होते हैं वो जरा देख लो। उस समय अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो आपके ऊपर पार्टनरशिप एक्ट 1932 के प्रोविजंस लगेंगे। क्या कहता है, अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो भले ही लाख चिल्ला लो, 80, 20, 60, 40 का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अब कुछ नहीं होने वाला, लाख चिल्ला लो, अब ना सब पार्टनर्स बरोबर बरोबर बांटेंगे। तो सोचो नुकसान उसको हो जाएगा जो बेचारा ये सोच करके कर रहा था कि हमारा तो, सोचो नुकसान अब उस पार्टनर को हो जाएगा जो ये सोच कर कर रहा था हमारा तो हिस्सा ना 60% है, लेकिन पार्टनरशिप डीड नहीं है। अरे नहीं है तो बात खत्म करो, बराबर बराबर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हो गया। तो सोचना मना है यहां पर।
सब बराबर है, ना जात ना पात ना ऊंच ना नीच। <laughs> अगर पार्टनरशिप नहीं है तो सब बराबर है। ओके। और अगर पार्टनरशिप फर्म का पार्टनरशिप डीड नहीं है तो किसी पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी नहीं दे सकते, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी नहीं चार्ज कर सकते। सोचो, दो तीन दिन लग जाएँगे सोचने में, सोचना मत, इतना सोचो, सोचो तो लगे सोचने, नहीं भैया इतना, इतनी ही देर सोचो जितना देर मैंने बोला। तो अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल होंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं जाएगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं लिया जाएगा। अगर कोई पार्टनर फर्म को लोन देता है तो उसका मैक्सिमम रेट सिक्स परसेंट होगा। और ये पॉइंट जो नीचे दिया हुआ है इसको हम अभी होल्ड करते हैं, जब न्यूमेरिकल सॉल्व होगा at that time will discuss this one point and this is the most important point while we will solve our practical questions. बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करने में ये, जिसको मैंने, अ, अ, ब्लू कलर में हाईलाइट किया है। रिमनरेशन टू पार्टनर्स, कोई पार्टनर को कोई रिमनरेशन नहीं दिया जाएगा। तुम लाख छुपाओ प्यार मगर दुनिया को पता चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। तुम लाख काम करो, लाख काम करो, लाख काम करो, कहो सैलरी चाहिए, बोनस चाहिए, कमीशन चाहिए, भैया डीड नहीं है। जब डीड नहीं है तो कोई सैलरी नहीं, कोई बोनस नहीं, कोई कमीशन नहीं, कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं, कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं, इंटरेस्ट ऑन लोन सिक्स परसेंट के हिसाब से प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बरोबर बरोबर बंटेगा। अगर कोई पार्टनर नया एडमिशन ले रहा है तो तब तक नहीं ले सकता जब तक कि सारे पार्टनर्स एग्री ना हो जाएँ। Now these were the points which were needed to be covered in our today's session. Next session से हम लोग के कुछ कुछ न्यूमेरिकल स्टार्ट हो जाएँगे और आपका जो थोड़ा बोरिंग क्लास है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग क्लास में कन्वर्ट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्लास तक के लिए, नेक्स्ट सेशन तक के लिए tata and bye bye, thank you, thanks a lot.